प्यारे भाई बहनों, अगर कोई व्यक्ति किसी गुरु को लात मार दे, लात, आपने बिल्कुल ठीक सुना, अगर कोई व्यक्ति किसी गुरु, पूर्ण सतगुरु को लात मार दे तो क्या कभी आप ऐसी कल्पना कर सकते हैं? परंतु गुरुओं के इतिहास में एक बार ऐसा ही असंभव सा दृश्य देखने को मिला कि एक व्यक्ति ने गुरु को लात मार दी और गुरु अपने सिंहासन से नीचे गिर गए, परंतु गिरकर भी उन्होंने कोई नाराजगी व्यक्त नहीं की उस व्यक्ति के सामने, बल्कि उस व्यक्ति से कहा, भाई मेरी हड्डियां कठोर हैं, कहीं आपके द्वारा मुझे लात मारने पर आपके शरीर को, आपके पैर को चोट तो नहीं लग गई? यह बिल्कुल ठीक ऐसे था जैसे जब भृगु मुनि ने भगवान विष्णु को लात मारी तो उन्होंने उनके चरण पकड़ करके कहा, ऋषिवर, मेरी वज्र जैसी कठोर छाती से जब आपका पैर टकराया तो कहीं आपको चोट तो नहीं लग गई? और यही बात, यही बात इन गुरुजी ने उस व्यक्ति से कही। जानते हैं वो व्यक्ति कौन था? वो व्यक्ति था दातू। और ये गुरु कौन थे? ये गुरु थे अमरदास, सिख धर्म के तीसरे गुरु। दरअसल हुआ यह था कि गुरु अंगद देव जी के द्वारा अमरदास जी को अपना उत्तराधिकारी घोषित करने के बाद, अर्थात गुरु घोषित करने के बाद, उनके पुत्र विद्रोही अवस्था में आ गए थे। दरअसल उनका यह मानना था कि गुरु का पुत्र ही गुरु गद्दी का उत्तराधिकारी होता है। वे इस बात को बिल्कुल ही भूल गए थे कि जो योग्य है उसे ही गुरु गद्दी पर आसीन किया जा सकता है। और जब गुरु अंगद देव जी के द्वारा अमरदास जी को अपना उत्तराधिकारी घोषित कर दिया गया, तो फिर अमरदास जी ने यह घोषणा कर दी गुरु गद्दी पर बैठते ही कि कोई भी जाति हो, कोई वर्ण हो, कोई भी संप्रदाय हो, जो भी सिख धर्म में आएगा, अर्थात गुरु का शिष्य बनेगा, उसे एक ही पंक्ति में बैठ करके लंगर करना पड़ेगा। और ये बात, ये बात ब्राह्मणों को गवारा नहीं थी, क्योंकि उस समय ब्राह्मण अपना वर्चस्व स्थापित करने के लिए जाति, भेदभाव, ये सारी की सारी चीजों को बहुत अधिक प्रश्रय दे रहे थे। दातू, जो गुरु अंगद देव जी का ही पुत्र था, उसने अपने आप को गुरु घोषित कर दिया और फिर वो उस दरबार की तरफ चल पड़ा जहां गुरु अमरदास जी महाराज अपने तमाम शिष्यों को निर्देश दे रहे थे। उसने जाते ही अमरदास जी को प्रणाम तो नहीं किया, परंतु उनके नजदीक पहुंचकर उसने लात मारी उनके और उस लात से वे अपने सिंहासन से नीचे गिर गए। नीचे गिरने पर भी उन्होंने कोई क्रोध नहीं किया। उन्होंने कहा, भाई, कहीं आपके कोमल चरणों को मेरे सख्त शरीर में मौजूद हड्डियों से कोई चोट तो नहीं लगी? इसके बाद इसके बाद गुरु अमरदास अपने उस स्थान गोविंद बाला को छोड़कर बसरका की ओर चले गए और अपने आप को एक कुटिया में उन्होंने कैद कर लिया। और इधर इधर दातू ने अपने आप को गुरु घोषित कर दिया गोविंद बाल में, परंतु सिखों ने उन्हें गुरु के रूप में स्वीकार नहीं किया और सिखों की अपने प्रति उदासीनता को देखकर दातू ने एक दिन अपने द्वारा अर्जित की गई वो तमाम संपत्ति ऊंट पर लादी और वहां से खडूर के लिए वो चल पड़ा। परंतु मार्ग में ही कुछ लुटेरों ने उसे घेर लिया, उसकी सारी संपत्ति छीन ली और उन लुटेरों में से एक ने उसके उस पैर पर लात मारी जो लात उसने गुरु अमरदास जी को मारी और उस लात से, लुटेरे की उस लात से उसे बहुत ही दर्द हुआ, उसका पैर सूज गया। इधर अपने गुरु के चले जाने पर तमाम सिख बहुत परेशान हो गए, व्यथित हो गए। वे अपने गुरु को तलाश करने लगे और फिर उन्होंने, उनमें जो एक शिष्य था बुद्ध, उसने गुरु अमरदास जी की घोड़ी को छोड़ दिया और घोड़ी उनको तलाश करती करती उनके गांव बसरका पहुंच गई और उस झोपड़ी के दरवाजे पर जाकर के रुक गई जिस पर उन्होंने लिखा था, जो कोई भी इस दरवाजे को खोलेगा वो मेरा शिष्य नहीं और मैं उसका गुरु नहीं। घोड़ी के साथ आए हुए तमाम उनके जो गुरसिख थे, जो सिख थे, उन्होंने दरवाजे को नहीं खोला, गुरु की आज्ञा का उल्लंघन नहीं किया, बल्कि दीवार में एक छेद किया और उसमें देखकर वो प्रार्थना करने लगे। अपने इन शिष्यों के हृदय से की गई विनती को, उनकी प्रार्थना को, उनके अनुरोध को अस्वीकार नहीं कर सके। उन्होंने उनकी बात मान ली और फिर गोविंद बाल में वापस आकर उन्होंने उस सिंहासन को स्वीकार कर लिया जिसे छोड़कर दातू चला गया। तो प्यारे भाइयों बहनों, ऐसे थे सिखों के तीसरे गुरु अमरदास जी। गजब की सहनशीलता, और वो तो गुरु में होती ही है, उसे अलग से लाने की आवश्यकता पड़ती ही नहीं है। और हमारे आपके सबके जो गुरु हैं ना, उनमें भी गजब की सहनशीलता है। वो भी अलग-अलग तरह की बातों पर कोई ध्यान नहीं देते, क्योंकि ये गुरु का काम ही नहीं है। गुरु का काम है अपने शिष्यों को सही मार्ग पे लाना और उनके जीवन में उजाला भरना, उन्नति भरना, समृद्धि भरना, खुशियां भरना, सुख भरना। तो ये वीडियो, इसमें अमरदास जी की कहानी आपको कैसी लगी, ये बिल्कुल सच्ची घटना है, प्लीज आप कमेंट करके बताइएगा जरूर। वीडियो यदि पसंद आया है ना तो इसे शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना, इसे शेयर कर दीजिए बिल्कुल अभी। और चैनल पर यदि नए हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इसे सब्सक्राइब भी करना ना भूलें, अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इन्हीं शब्दों के साथ आप सभी को जय हिंद, नमस्कार और प्यार भरी धन नमस्कार।